इस आंदोलन का सब लोग वॉच कर रहे हैं, सेंट्रल पार्टियां वॉच कर रही है, पड़ोसी राज्य के लोग वॉच कर रहे हैं। उतना तो थोड़ी हमारे इंस्टाग्राम में अभी भी मैसेज है, कोई फेंका फेंकी बात नहीं। छत्तीसगढ़ के एक विधायक के साथी ने हमें धन्यवाद दिया कि 6 महीना से विधायक जी ने आपका वीडियो देखा, एमएलए बन गए हैं। वो झारखंड में नौकरी करते थे, अब कहाँ करते थे हमको उतना नहीं मालूम, हमने उतना जानकारी भी नहीं लिया। बोला 6 महीना पहले उनको किसी ने लिंक भेजा था यूट्यूब का कि इस लड़के को फॉलो करो, इसकी तरह अपने आप को ढालो, और उन्होंने 6 महीना में रिजल्ट दिया, छत्तीसगढ़ से एमएलए है। तो आज ये एकाएक इतनी सारी चीजें अगर घटी हैं तो कहीं ना कहीं हमारी आइडियोलॉजी के कारण हम लोग जितनी प्रखरता के साथ, जिनकी मुखरता के साथ बातों को रखते हैं और उन बातों को रखते हैं जिनको रखने के लिए एमपी एमएलए की हवा टाइट हो जाती है। उतना तो छोड़िए, आपका बगल का जो विधायक है सुदीप सोनू, जितना जो चकता पुचकता है उसको पूछिए कहाँ से चकता, सब हमारा भाषण कॉपी करता है कि हमने बोला, उनका आदमी बोला है। अरे देखिए जितना तो उछल कूद करते हैं सुदीप सोनू, पूछिएगा, अरे दिन में हमको कितना गरियाए, कितना हमको इग्नोर करे, रात को सब वॉच करता है कि छोड़ा कर क्या रहा है। पूछिए उनको, कहिए देखते हैं कि नहीं देखते हैं। रखवाइए मुख्यमंत्री को हाथ रखवाइए, जो भी उनका धार्मिक मान्यता है, आस्था है। पूछिए उनको कि आप तो भाई 15-20 साल में पॉलिटिक्स में ये नारा नया नया सुन रहे, कैसे लिया झारखंड, लड़के लिया झारखंड। ये नारा भले पुराना है लेकिन इस नारे को जिंदा करने वाला शख्स हम है। पूछिए माननीय मुख्यमंत्री को। इसलिए आज इस बात को जानिए कि आंदोलन महज ये झारखंड का जीर्णोद्धार करेगा, और नहीं तो इसी प्रकार आज हमारी स्थितियां, आज एक आम व्यक्ति क्या हो रहा है, आम व्यक्ति प्रत्येक दिन गरीब हो रहा है, क्योंकि सदन में ढंग से चर्चा करने वाला कोई नहीं, हर कोई कॉर्पोरेट का समर्थन में। आज माननीय मुख्यमंत्री कैसे हमारे साथ आएंगे? हाल ही फिलहाल उनकी एक चचेरी बहन का शादी हुआ, टाटा ने 80 लाख खर्चा किया। बताइए वो कैसे टाटा के अतिक्रमण के खिलाफ जाएंगे? बताइए कैसे जाएंगे? ये कैसे संभव है कि माननीय मुख्यमंत्री की चचेरी बहन की शादी में जो टाटा 80 लाख फाइनेंस करता है, पंडाल में, तिरपाल में, लाइट में, आप उनके खिलाफ कैसे जाएंगे? इसलिए आज ये समस्याएं जो हमारे पास आकर खड़ी हैं, इसका समाधान पहला लक्षण पॉलिटिक्स से ही होगा। आज जो लंबी लंबी सड़कें आती हैं, कोई सदन में चर्चा करने के वाला नहीं बैठा है जो हमारी जमीनों पर, हमारी नौकरियों पर, हमारे उद्योगों पर, हमारी नीतियों पर चर्चा कर सके।
इसलिए आज जितने भी नौजवान यहाँ पर आए हैं, मैं उनसे कि आप 2024 का जो लोकसभा चुनाव होगा, विधानसभा चुनाव होगा, मैं आग्रह करूंगा कि भारत में किस मुद्दे पे लड़ा जाएगा मैटर नहीं करता है, झारखंड में अगर लड़ा जाए तो झारखंडियत के मुद्दे पे लड़ा जाए, विस्थापन के मुद्दे पे लड़ा जाए, रोजगार के मुद्दे पे लड़ा जाए। ये हम आपसे आह्वान करना चाहते हैं कि झारखंड में एक ऐसा परिवेश बनाइए, एक ऐसा माहौल बनाइए जो इंडिया पाकिस्तान के नाम से झारखंड में ना लड़ा जाए, रोजगार का मुद्दा हो, विस्थापन का मुद्दा हो, पलायन का मुद्दा हो, ये मुद्दा हमारा प्राथमिकता रहे। एक ऐसा माहौल क्रिएट कीजिए, और नहीं तो फिर हम वोट दे लेंगे। और हमारी 12 लाख कोरोना काल में आपने देखा, वो तो रजिस्टर्ड हुआ था 12 लाख, अनरजिस्टर्ड कितना होंगे? 20 लाख आबादी हमारी बाहरों में भटक रही है। कहे भाई 40% खनिज संपदा हमारे पास रजिस्टर्ड छोटी से बड़ी कंपनियां, अगर एक एक कंपनियों में विधायक अगर चंदा ना ले, मैं आपको क्लियर बताता हूं क्योंकि हमारे पास भी ऑफर आता है कि आप काहे हमको परेशान करते हैं, मेरा फैक्ट्री में ताला लगा रहे हैं, बोलिए क्या चाहिए। अगर एक एक फैक्ट्रियों में, कंपनियों में केवल विधायक और सांसद चंदा ना ले तो वहां अभी 8% मैं दावा के साथ कहता हूं 100 रोजगार सृजन होगा। अभी अभी आज के तारीख से बस खाली बोल दे कि विधायक और सांसद चंदा नहीं लेंगे, अभी 100 गो रोजगार सृजन होगा। अब मान के चलिए झारखंड में गूगल कीजिए कितनी कंपनियां हैं, नहीं करने से भी कुछ हजार के आर पार है, लेकिन ढंग की मुझे लगता है 30,000 कंपनियां झारखंड में हैं। अगर आज के डेट में हमारे एमपी एमएलए चंदा का धंधा छोड़ दें तो 30,000 गुना 100 कीजिए, यानी 30,000 में अगर 2 जीरो डालेंगे तो कितना होगा आप सोच लीजिए, सीधे 30 लाख का आंकड़ा होगा, सीधे 30 लाख का आंकड़ा होगा। ये मजाक का विषय नहीं है। मैंने बार बार कहा नेताओं की नियति साफ होनी चाहिए, उनका नियत जिस दिन साफ होगा झारखंड में रोजगार का कोई कमी नहीं है। आज कोई भी, क्योंकि हम लोग धनबाद बोकारो से आते हैं, कोई भी नया माइंस आता है तो विधायक जी को 5 लाख का महीना, सांसद जी थोड़ा सा पावरफुल है उनको 10 लाख का चंदा, 2-4 को लठे थे उनको 1.5 लाख 2 लाख 50 हजार का चंदा। ये चंदा का धंधा अगर ये नेता लोग बंद कर देंगे तो हर एक कंपनियों में, हर एक फैक्ट्री में जो रोजगार मिल रहा है उसको छोड़कर एक्स्ट्रा 100-100 रोजगार, तो 30 लाख बहुत बड़ी राशि, बहुत बड़ी संख्या होती है, ये कोई मायने नहीं है। इसलिए आज सोच के देखिए कि हम लोग जा कहाँ रहे हैं, आज किनके हाथों में हम लोगों ने नेतृत्व दिया है, जिन लोगों के हाथों में हमने नेतृत्व दिया है आज वे लोग हमारी क्या दुर्दशा कर रहे हैं। इसलिए उस दुर्दशा से लड़ने के लिए आज इस झारखंड की उन्नति के लिए, इस झारखंड को एक अग्रणी राज्य बनाने के लिए आज युवाओं को आगे आने की आवश्यकता है। अगर आज हम आगे नहीं आते, एक दिन हमारे पास शायद कुछ ना बचे। आज देख सकते हैं पहाड़ों पर कब्जा, आज नदियों पर कब्जा, आज कहां तक नहीं कब्जा पहुंचा। आज बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि नहीं आप झारखंड और गैर झारखंडी को बांटने का काम कर रहे हैं, बिल्कुल गलत बात है।
भारत देश के जितने भी राज्य अलग हुए हैं अपनी आइडेंटिटी को लेकर अलग हुए हैं, चाहे तमिलनाडु से आंध्र प्रदेश का अलग होना या फिर बॉम्बे का दो टुकड़ों में महाराष्ट्र और गुजरात बनना या फिर पंजाब और हरियाणा का बनना या मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ बनना, कहीं ना कहीं उसी कड़ी का हिस्सा था। जब वो सारे राज्य उसी कड़ी का हिस्सा से राज्य अलग झारखंड बने तो उसी कड़ी का हिस्सा क्यों नहीं? नहीं, आज जो लोग ये बात कहते हैं कि आप झारखंड और गैर झारखंडी करते हैं, उनसे पूछिए। अभी हाल ही फिलहाल में तेलंगाना अलग हुआ है 2004 में, उनसे सॉरी 2014 में, उनसे जाके पूछिए। बाकायदा वहां के पढ़े लिखे लोगों से चर्चा किया, डॉक्टर जो लोग हैं उनसे चर्चा किया कि भाई आप कहाँ से? उन्होंने कहा हम आंध्र प्रदेश से हैं। तो हम बोले आप यहाँ जॉब कर रहे हैं? बोले हाँ ये प्राइवेट सेक्टर है। हम बोले अगर ये सरकारी होता तो? बोला सरकारी होता तो तेलंगाना काहे बना है, आंध्र प्रदेश के लोग तेलंगाना में क्या काम? तो ठीक उसी प्रकार अगर हम छाती ठोक के कहें कि जब बिहार से झारखंड अलग हो गया है तो सरकारी सेक्टर में बिहार के लोगों का क्या काम, यूपी के लोगों का क्या काम? क्या गलत है भाई? कहने में कौन सा डर, कौन सा झारखंडी गैर झारखंडी काहे राज्य अलग बना है बताइए, काहे राज्य अलग बना है? अभी हाल फिलहाल आप पेपर में देखे होंगे कि हमारी गांव की जो पीसीसी सड़क, उसमें भी 90% ठेकेदार यूपी बिहार के। तो झारखंड राज्य काहे बना है? झालमुड़ी बेचने के लिए? झारखंड राज्य चिनिया बादाम बेचने के लिए बना है? बताइए। कोई गलत नहीं है, जिनको बुरा लगता है लगे, हम अपने स्टैंड में कायम है, हमारा स्टेटमेंट कभी नहीं बदलेगा। जिनको पेट में दर्द हो होने दीजिए। हमारे लोगों को बिहार में जिस प्रकार से नौकरियां मिलती हैं, यूपी के लोगों को झारखंड में मिले 10% में, प्राइवेट सेक्टर मिले 25% में। लेकिन आप देखिए जितना भी आउटसोर्सिंग, जितने भी कॉन्ट्रैक्टर, जितने बड़े बिल्डर, जितने बड़े ठेकेदार, सब तो गैर झारखंडी है। तो बच्चा भाई हम लोग क्या करें, चिनिया बादाम बेचे खंडोली में, ले बादाम बादाम कच्चा बादाम।